पिछले व्याख्यान में मैंने मनोविज्ञान की परिभाषा और उसका विषय क्षेत्र, संगीत की परिभाषा और उसके विषय क्षेत्र पर चर्चा की थी। मैं डॉक्टर राम मनोहर शर्मा, सह आचार्य संगीत। आज के व्याख्यान में मनोविज्ञान और संगीत इन दो विषयों के आपसी संबंधों पर विचार किया जाएगा कि इनके मध्य क्या संबंध है। आखिरकार संगीतकारों को मनोविज्ञान का सहारा क्यों लेना पड़ा या मनोविज्ञान पहले से ही संगीत से जुड़ा हुआ है, इस तरह की बातों पर आज चर्चा करेंगे। जैसे कि पिछले व्याख्यान में मनोविज्ञान और संगीत की परिभाषाएँ दी गई थी, उन सब परिभाषाओं से यह बात तो मुख्य रूप से समझ में आती है कि संगीत और मनोविज्ञान दोनों की उत्पत्ति दर्शन शास्त्र या फिलॉसफी से हुई है। मनोविज्ञान की परिभाषा ही आत्मा का विज्ञान था तथा संगीत का अर्थ भी मोक्ष प्राप्ति से लिया जाता था। लेकिन वर्तमान समय में मनोविज्ञान दर्शन शास्त्र से हटकर एक स्वतंत्र विषय बन गया है। मनोविज्ञान मन एवं मानव व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन है, जिसका ध्येय मानव की संपूर्ण मानसिक प्रक्रियाओं का अध्ययन करना, विवेचन विश्लेषण करना और उन्हें समझाना है। मनोविज्ञान मानव के समाज संबंधी प्रत्येक विषय से जुड़ा है, जैसे समाजशास्त्र, राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र, इतिहास, साहित्य और संगीत, इन सभी विषयों से मनोविज्ञान जुड़ा है। संगीत की बात करें तो संगीत मानव मन स्थित विभिन्न मनोभावों की अभिव्यक्ति है, या दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि संगीत भी एक मानव व्यवहार है। संगीत का उद्देश्य केवल मानव व्यवहार को स्वर तथा ताल के माध्यम से अभिव्यक्त करता है। व्यक्ति को तनाव मुक्त करके संतुलित व्यवहार की ओर प्रेरित करता है। संगीत के द्वारा भावों का उद्दीपन भी किया जाता है। मनुष्य अपने विकास काल के प्रारंभ में जब भाषा से अपरिचित था, तब भी अभिव्यक्ति के दो सशक्त साधन उसके पास रहे हैं, विभिन्न आंगिक संकेत और नादात्मिका वाक। अर्थात शरीर के विभिन्न अंगों की चेष्टाओं के सिवा अलग अलग प्रकार की आवाज़ निकालकर भी वह हृदयगत भावों को व्यक्त करता था। हर्ष के आवेश में हर्षसूचक ध्वनि, विपत्ति की आशंका में भयसूचक चीख इत्यादि की आवाज़।
सहज रूप से बिना यत्न के निकल पड़ती है। अतः किसी भी कला का जन्म मनुष्य की साधारण मानसिक क्रियाओं तदर्थ उसके भौतिक मस्तिष्क द्वारा ही होता है। अब बात करें संगीत, संवेदना एवं प्रत्यक्षीकरण। कला की संवेदना किसी भी भाव, सत्ता एवं पदार्थ सत्ता की उत्तेजना का परिणाम है और प्रत्यक्षीकरण संवेदना का एक विकसित रूप है, जिसमें हम संवेदना के साथ अर्थ का भी प्रयोग कर देते हैं। जब किसी स्वर के ध्वनि को सुना जाए और उसको पहचाना जाए कि यह स्वर मध्यम है तो पहली अवस्था संवेदना कहलाएगी और दूसरी अवस्था उसका प्रत्यक्षीकरण कहलाएगी। प्रत्यक्षीकरण के पूर्व संवेदनाएँ कान तक पहुँचती है तो उसका वहाँ संग्रहण होता है। जब स्वर तथा कान उसको मस्तिष्क तक पहुँचा देते हैं, एक ही तरह के उत्तेजना को बार बार सुनते रहने से हम उनके संबंधों को जान लेते हैं और उनके पैटर्न का ठीक पता लगा लेते हैं। पैटर्न के बारे में थोड़ा जान लेने के पश्चात बार बार कुछ स्वर विशेष के प्रयोग से हमें राग स्वरूप मालूम हो उठता है और कहते हैं कि यह राग दरबारी कांगड़ा है। अगला बिंदु है संगीत, स्मृति और कल्पना। अनुभूत के संस्कार व्यक्ति के मस्तिष्क में अवचेतन अवस्था में स्थिर रहते हैं और आवश्यकता पड़ने पर अथवा प्रसंग आने पर चेतन हो जाते हैं, जिसे हम स्मृति कहते हैं। स्मृति द्वारा भूतकालीन सीखे गए रागों का स्वरूप वर्तमान में दोहराया जाता है। मनोविज्ञान के अनुसार कल्पना एक मानसिक प्रक्रिया है, जिसमें मनुष्य संपूर्ण अनुभव के आधार पर नवीन रचना का निर्माण करते हैं। कल्पना शब्द क्लब धातु से बना है, जिसका अर्थ है क्रिया का सामर्थ्य अथवा प्रकारांतर से सृजन करना। अदृश्य जगत का स्पर्श मानव इसी शक्ति से करता है, कल्पना इसी शक्ति की प्रेरणा है। इसे यो भी कह सकते हैं कि संगीत और ज्ञान के बल पर स्थान एवं वस्तु के भेद से नए राग ग्रहण करने वाली मन शक्ति का नाम कल्पना है। कोई भी गायक या वादक कुछ समय तक अपने शिक्षक से संगीत की शिक्षा लेने के पश्चात वह अपनी कल्पना शक्ति द्वारा ही राग की, आलाप की बढ़त, बंदिश की बढ़त तानों में नवीनता लाता है।
अगला बिंदु है संगीत, भाव तथा संवेग। मानव जीवन अनुभूति तथा अभिव्यक्ति दोनों से ही प्रभावित होता है। इसी को ही मनोविज्ञान की भाषा में भाव और संवेग कहा जाता है। अभिव्यक्ति द्वारा मानव अपने को प्रकट नहीं करता, बल्कि अपने साथ दूसरों को भी व्यक्त करता है। आंतरिक प्रेरणाओं के कारण उसके अपनत्व का प्रसार होता है। वह अपनी अनुभूति के माध्यम से दूसरों की वेदना को अपनी वेदना बनाने में सफल होता है। इस प्रकार जब मन भावों के ऐश्वर्य से पूर्ण होकर व्यक्त होता है, तब कला जन्म लेती है। जब हमारे मन में इतने अधिक उमड़ते हैं भाव कि वह समाते नहीं, तब वे बाहर आते हैं और गीत, चित्र तथा काव्य के रूप में दूसरों से अपने उन भावों के संबंध को प्रकाशित करते हैं। कला सृष्टि का मूल भाव है। संगीत कला के द्वारा भावों को उद्दीप्त भी किया जाता है। विभिन्न संवेगों को संगीताचार्यों ने रसों के रूप में वर्णित किया है। जब विभिन्न तारता वाले स्वरों का उपयोग संगीत में किया जाता है तो उनसे संबद्ध संवेग, जिन्हें हम वास्तविक जीवन में अनुभव करते हैं, हमारे सामने पर्याय रूप में आते हैं। ये संवेग किसी सहज क्रिया के माध्यम से उत्पन्न होते हैं, जिसके द्वारा हर्ष, विषाद, आवेग, व्याकुलता आदि भावनाएँ प्रकट होती है। मनोभौतिकी के समान तारता के नियम के अनुसार जैसे जैसे स्वर की तारता बढ़ती जाती है, भावनात्मक अनुभूति भी प्रबल होती जाती है। जैसे सा का उच्चारण अगर हम दीर्घकाल तक करें तो वह निद्राजनक उत्पन्न होता है। यह स्वर विश्राम की एक स्वीकारात्मक अनुभूति प्रस्तुत करता है, जो किसी भी अनुभूति के लिए आधार बिंदु या प्रारंभ स्थान हो सकती है। इस प्रकार यह चेतना की अवसीमा प्रदर्शित करता है। ये कथन है एच वी कृष्णराव का। त्रिस्वरावली टेट्राकार्ड में कृष्णराव के अनुसार आधार स्वर सा के अतिरिक्त प्रयुक्त होने वाले अन्य दोनों स्वर आधार स्वर की अनुभूतियों को और भी ज़्यादा प्रदीप्त करते हैं। आज हमने कुछ बिंदु देखा। कल इसके कुछ और बिंदुओं के बारे में, संगीत और मनोविज्ञान के संबंध के बारे में हम चर्चा करेंगे।